तो इस प्रकार हम पाते हैं कि दोनों खेमों की सोच बिल्कुल अलग अलग थी। दोनों की अर्थव्यवस्था बिल्कुल अलग अलग रही होगी और इसलिए दोनों की राजनीतिक व्यवस्था भी बिल्कुल अलग अलग रही होगी। ये लोग कुछ ऐसी व्यवस्थाओं में विश्वास करते थे कि उसका खामियाजा दूसरी व्यवस्था में अविश्वास के रूप में होता था। दोनों विचारधाराएँ और दोनों पद्धतियाँ, इसके दोनों के अपने फ़ायदे हैं और नुकसान भी। किसी भी व्यवस्था के दो पहलू होते हैं, ये तो आप जानते हैं। हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। तो ये जो आर्थिक व्यवस्था है, इसके भी आखिर दो पहलू तो हैं ही। हाँ, याद रखेंगे कि साम्यवादी व्यवस्था और पूंजीवादी व्यवस्था, ये मात्र आर्थिक व्यवस्था ही नहीं है, ये बल्कि एक राजनीतिक व्यवस्था भी है। मूल रूप से ये आर्थिक विचारधारा है, लेकिन इसकी परिणति एक नई राजनीतिक विचारधारा के रूप में हुई है। गुण दोषों की बात करें तो दोनों महाशक्तियाँ जो थी, अपने प्रभुत्व को इन संस्थाओं में बढ़ाना चाहती थी और अपने प्रभुत्व को बढ़ाते हुए वे विकासशील, अविकसित देश, नवोदय देश, इनमें अपना प्रभाव बढ़ाना चाहती थी। अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के माध्यम से ये देश जो हैं वो गरीबी और विषमता को कम करने के लिए कुछ कार्यक्रम भी लाए, जैसे मार्शल प्लान, जिसका उद्धरण हमने अन्य अध्यायों में किया है, और उसके अलावा आर्थिक सहायता प्रदान करने की भी योजनाएँ बनाई। दूसरी ओर सोवियत संघ और उसके जो समर्थक देश थे, इनके पास अमेरिका की आर्थिक ताकत से टकराने की शक्ति नहीं थी, ये आप याद रखें। सोवियत संघ यद्यपि दूसरा महाशक्ति था, सोवियत संघ यद्यपि अमेरिका को बराबर टक्कर दे रहा था, लेकिन यदि आर्थिक नीति की बात करें तो उस दृष्टि से सोवियत संघ और वह खेमा काफ़ी कमज़ोर था। दूसरे शब्दों में मेरा इशारा उन वैश्विक संस्थाओं की ओर है, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की ओर, जिसे गैट, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ मैंने कहा। इन संस्थाओं के माध्यम से पश्चिमी जगत अपना प्रभाव नवोदित राष्ट्रों में बढ़ा रहा था और उसका परिणाम तनाव, क्योंकि सोवियत संघ इस तरह के बढ़ते प्रभाव को लगातार एक शक की नज़र से देख रहा था। प्रतिद्वंद्वी महाशक्तियाँ और इनके बीच की बढ़ती प्रतिद्वंदिता हथियारों के होड़ को जन्म देती है। वैज्ञानिक शोध हथियारों की ओर अग्रसर हो चलता है और इस शोध में भी प्रतिस्पर्धा बढ़ती चली जाती है। हथियारों के लिए शोध में, सैन्य क्षमता को बढ़ाने के लिए होने वाले शोध में खर्च बढ़ रहा है। परिणाम क्या होता है कि सोवियत संघ और वो खेमा जो वैसे ही आर्थिक दृष्टि से कमज़ोर था, वो और कमज़ोर होता चला गया। विकास की दिशा वहाँ थम गई, विकास की दशा थम गई और उसके बदले सोवियत संघ और उसका खेमा सैन्य हथियारों से लैस होता चला गया। नए नए हथियार ईजाद होने लगे। और तो और इन दो खेमों के परिणाम स्वरूप दो तरह की सैनिक संधियों वाले गुट का भी जन्म हुआ, जिसे नाटो एक और और सोवियत संघ के खेमे में वॉरसॉ पैक्ट के रूप में जाना जाता है। कुल मिला के निष्कर्ष ये संक्षिप्त में कि सोवियत संघ का जो खेमा है, वह खेमा आर्थिक दृष्टि से कमजोर होता चला गया और कमजोर होता चला गया। विश्व शक्ति बना रहा, पर शक्ति किस मामले में? भौगोलिक क्षेत्र के मामले में। शक्ति किस मामले में? जनसंख्या के और संसाधन के मामले में। और शक्ति इस मामले में कि वह एक हथियारों से लदा हुआ देश अकेला जो कुछ हद तक अमेरिका को टक्कर दे सकता था, बस। लेकिन यदि अंदरूनी ढांचे की बात करें तो सोवियत संघ अंदर से खोखला हो चला। सोवियत संघ के खेमे में जुड़े हुए पूर्वी यूरोप के देश जो उसकी सीमा से सटे हुए थे, वे देश भी कमजोर होते चले गए। आर्थिक दृष्टि से इस कंपटीशन के कारण, प्रतिस्पर्धा के कारण आर्थिक स्थिति इनकी दिनों दिन कमजोर होती चली गई, जर्जर होती चली गई, आर्थिक बदहाली आती चली गई और असंतोष बढ़ने लगा। ये जो मैं सोवियत संघ का जो पूरा जिक्र कर रहा हूं, इसके पीछे उद्देश्य है आपको ये बताना कि 1990 में सोवियत संघ आखिर टूटा क्यों और क्यों विश्व जो है वो एक ध्रुवीय व्यवस्था पर आ गया। इसको विस्तार से तो आपने पढ़ा है और अन्य विषयों में भी, इतिहास में भी यह विस्तार से दिया हुआ। संक्षिप्त में आपको बस यही बताना था कि इस प्रकार बढ़ते असंतोष, गिरती आर्थिक व्यवस्था ने बढ़ते असंतोष को जन्म दिया और अंततः सोवियत संघ चरमराकर टूट गया।
ये घटना 1990 की है, विखंडन की घटना, और महाशक्ति के रूप में इसकी जो प्रतिष्ठा थी वो समाप्त हो जाती है। दूसरी ओर पाश्चात्य देश, उनका क्या होता है? पाश्चात्य देश इस घटना को किस रूप में देखते हैं? और यही जो बदलाव है वो वैश्वीकरण की ओर पूरे देश, पूरे विश्व की व्यवस्था को ले जाता है। जैसे ही सोवियत संघ विघटित होता है, ये देश स्वतंत्र होते हैं, पंद्रह नए देश सामने आते हैं, साम्यवादी व्यवस्था समाप्त होती है और नवोदित राष्ट्र भी अब सोचने लगते हैं कि वो किस तरह की विचारधारा के अनुयायी बने। तो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और संयुक्त राष्ट्र संघ ये सामने आते हैं और अपने तरीके से इन देशों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। चाहते हैं कि इन नए देशों के साथ हमारे आर्थिक संबंध स्थापित हों, इन नए देशों के साथ हमारे साथ वैचारिक तादात्म्य हो। पाश्चात्य देशों ने अनुभव हुआ किया कि जिन देशों के साथ उनके आर्थिक संबंध अभी तक नहीं थे, अर्थात सोवियत खेमे के देश, तो उन देशों के साथ संबंध स्थापित हो, वे देश हमारे साथ जुड़ें, इंटीग्रेट हों, हमारे जैसी आर्थिक व्यवस्था में आएं, हमारे जैसी वैचारिक व्यवस्था में आएं, उनके साथ संबंध बढ़ें और ऐसा करते हुए वे नए, ये सारे नए देश विकास की ओर अग्रसर हों। कुल मिलाकर ये उसका मकसद था। गोर्बाचेव, जो सोवियत संघ के 1990 के विघटन के समय सोवियत संघ के मुखिया थे, उनके शासनकाल में साम्यवाद के पतन की प्रक्रिया सोवियत संघ और पूर्वी यूरोप में शुरू हो गई थी। इन देशों के अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय और व्यापारिक संबंध भी लगभग समाप्त प्राय थे। यद्यपि स्वतंत्र होने के बाद इन देशों ने, इनमें से स्वतंत्र हुए देशों ने इन वित्तीय संस्थाओं की सदस्यता ग्रहण की ताकि वे भी विकास के पथ पर बढ़ सकें और उसके साथ ही स्वतंत्र तरीके से व्यापार भी कर सकें, स्वतंत्र तरीके से पूंजी निवेश भी कर सकें और निजी स्वामित्व के मार्ग को अपना सकें। इस प्रकार हम देखते हैं कि सोवियत संघ के विघटन का एक बहुत बड़ा परिणाम पूंजीवादी विचारधारा का विस्तार था। और जब पूंजीवादी विचारधारा पश्चिमी खेमे से निकलकर जब पूर्वी खेमे की ओर भी बढ़ती है तो निश्चित रूप से वैश्वीकरण की प्रक्रिया को बहुत बढ़ावा मिलता है। और इसीलिए जैसा मैंने कहा, लगभग तीन दशक पूर्व अर्थात 1990 के आसपास, अर्थात सोवियत संघ के विघटन के साथ हम वैश्वीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत को देख सकते हैं, समझ सकते हैं।
निजीकरण, उदारीकरण और उसके साथ साथ पारदर्शिता की विश्वव्यापी जो सोच थी, उसमें चीन, वियतनाम, क्यूबा, ये लोग भी शामिल होने लगे। इनका नाम मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये भी वही देश थे जो सोवियत संघ से भले ना प्रभावित हों, पर सोवियत संघ जैसी ही विचारधारा इन देशों में भी थी। क्यूबा, चीन और वियतनाम। रही भारत की बात तो भारत ने, जैसा मैंने पूर्व में बताया, गुट निरपेक्षता का मार्ग अपनाया था। वो ना सोवियत संघ के खेमे में गया और न ही पश्चिमी खेमे में, अर्थात अमेरिका के खेमे में गया, बल्कि उसने एक नया रास्ता, उसने अपनी ऐसी विदेश नीति अपनाई जो उसकी सार्वभौमिकता पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगा सकती थी, जो उसकी संप्रभुता को बनाए रखती थी। इस गुट निरपेक्षता का परिणाम था कि भारत ने अपनी एक नई अर्थव्यवस्था ईजाद की, जिसे हम कहते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था, जिसमें साम्यवादी विचारों की अच्छी बातें और पूंजीवादी विचारधारा की अच्छी बातों को लेकर तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देश को एक नई राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था देने का प्रयास किया। मिश्रित अर्थव्यवस्था में भारत के साथ साथ कुछ अन्य देश भी जुड़े, पर भारत की जो मुख्य धारा थी वह हम मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में देख सकते हैं। आज जो है वो पूरा विश्व, हम कह सकते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था तो नहीं, बल्कि एक अन्य तरह की अर्थव्यवस्था से प्रभावित होकर आगे चल रहा है। वैश्वीकरण की पृष्ठभूमि को अब हम समझ गए सोवियत संघ के विघटन के बाद से। यदि हम इनके उदय के कारणों पर जाएँ, भूमंडलीकरण के उदय के कारणों पर जाएँ, तो सबसे पहला कारण होगा राष्ट्रों की पारस्परिक निर्भरता। अर्थात इससे तात्पर्य क्या है? इसके मायने ये हैं कि देशों ने एक दूसरे पर निर्भर होने की जरूरत महसूस की। देशों को ये लग रहा था कि हम क्यों ना दूसरे देश के लाभ को, दूसरे देश में होने वाले जो अच्छे प्रयोग हैं, जो अच्छी चीज़ें हैं, उनका फ़ायदा हम भी क्यों न लें। दूसरा, यदि हमारे पास कोई सा संसाधन पर्याप्त है, ज़रूरत से ज़्यादा है, तो उसका लाभ हम दूसरे देश को क्यों न दें, और ऐसा करते हुए क्यों न हम अपने व्यापार को बढ़ाएँ। कहने का तात्पर्य ये कि यदि मैं इसकी बात करूँ कि आखिर क्यों वैश्वीकरण का उदय होता क्यों है, ठीक है सोवियत संघ टूटा, अमेरिका की विचारधारा का प्रभाव बढ़ा, लेकिन बढ़ने के पीछे कारण क्या थी? जरूरत। किस बात की जरूरत?
निर्भरता, एक दूसरे में पर बढ़ती निर्भरता महसूस की जाने लगी। देशों ने पाया कि यदि हम अन्य देशों में जो विकास हो रहा है, आर्थिक विकास, औद्योगिक विकास, संचार संबंधी विकास, यदि हम उसका फ़ायदा नहीं लेंगे तो हम पीछे रह जाएँगे। कुछ अन्य देशों ने पाया कि हमारे पास इतने पर्याप्त संसाधन रहते हुए भी हम इसका उचित दोहन नहीं कर पा रहे हैं। उदाहरण के लिए यदि मैं मिडिल ईस्ट की बात करूँ, मध्य पूर्व देशों की, अरब देशों की, वहाँ पे पेट्रोलियम भारी मात्रा में था। इनका सोचना था कि क्यों ना हम इसे पश्चिमी देशों को, जरूरतमंद देशों को बेचें और अपना विकास करें। और जब उन्होंने ऐसा किया, अर्थात जब वे वैश्वीकरण की प्रक्रिया से अपने को जोड़े, तो आज हम देखते हैं मिडिल ईस्ट के बहुत से देश सबसे धनाढ्य देशों में गिने जाते हैं। दूसरा कारण, वैज्ञानिक एवं तकनीकी विकास। उदय के कारणों की बात कर रहा हूं। प्रारंभ में मैंने दो ही कारण बताए थे, संचार और औद्योगिकरण, लेकिन इससे ज़्यादा कुछ और भी है। प्राइमरी कारण तो यही दो थे, लेकिन उसके बाद निर्भरता, तकनीकी विकास और पर्यावरण। तीसरा कारण है पर्यावरण। इस पर हम और विस्तार से बात करेंगे, पर दो पंक्तियों में ये समझ लें कि पर्यावरण एक ऐसा मुद्दा बन चुका था जिसमें एक अकेला राष्ट्र स्वयं कुछ नहीं कर सकता था। बदलते हुए, बनते हुए और बिगड़ते हुए पर्यावरण के लिए ज़रूरी था कि सभी देश एक आएं, एक प्लेटफॉर्म पे आएं, और उस ज़रूरत ने GLOBALIZATION या वैश्वीकरण की दिशा में पूरे विश्व के सभी देशों को मोड़ा। चौथा कारण, आतंकवाद की समस्या। वर्तमान में आप देख रहे हैं कि लगभग विश्व के अधिकतर देश, चाहे वो विकसित हों या विकासशील देश हों, आतंकवाद की समस्या से जूझ रहे हैं। और इन सभी देशों ने समझ लिया है कि आतंकवाद की समस्या किसी एक देश की समस्या नहीं हो सकती। अफगानिस्तान का एक कुनबा, उससे जुड़े हुए कुछ लोग यदि अमेरिका जैसे सर्वशक्तिशाली देश के ट्विन टावर्स पर हेलीप्लेन से हमला कर सकते हैं, अंदर तक जा सकते हैं, तो कोई देश अब बचा नहीं है जो आतंकवाद से अपने को पूर्ण रूपेण मुक्त पा सके, कह सके। इसलिए जरूरत पड़ी लोगों को, सभी देशों को एक दूसरे के साथ जुड़कर आतंकवाद की समस्या का निपटारा करने के लिए। इस प्रकार आतंकवाद की बढ़ती समस्या और एक दूसरे पर बढ़ती निर्भरता, इसने भी भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण को, वैश्वीकरण के उदय में एक मुख्य कारण की भूमिका निभाई है। इन कारणों के अलावा यदि संक्षिप्त में बिंदुवार कुछ और बात करें तो मानव विकास, उसकी ज़रूरत, मानव की विकास की ज़रूरत, खासकर जब मानव विकास की परिभाषा बदल रही है, लोकतंत्र की रक्षा की ज़रूरत, व्यापार में वृद्धि की ज़रूरत, श्रम मानक निर्धारण की ज़रूरत, मानवीय अधिकारों की रक्षा संबंधी मुद्दे, ये भी भूमंडलीकरण का मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं। ये भी भूमंडलीकरण के मार्ग में आने वाली बाधाओं से हटते हुए अग्रसर हो रहे हैं। यही कारण है कि आज भूमंडलीकरण का असर जो है वो हम तकनीकी विकास पे देखते हैं, सामाजिक विकास पे देखते हैं, पारंपरिक जो सांस्कृतिक परंपराएँ हैं उस पर देखते हैं और विश्व की प्रशासनिक व्यवस्था पर भी देखते हैं। हम ये देखते हैं कि पूरे विश्व में लगभग सभी देशों में अब जो प्रशासनिक व्यवस्था है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर, वह लगभग काफ़ी कुछ एक जैसा होता जा रहा है। इस पर विस्तार से फिर आगे बातें होंगी।